हेलो फ्रेंड, मेरा नाम है प्रवीण और आप देख रहे हैं learn ntech. So friend, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि SBI credit card का रिवार्ड पॉइंट कैसे redeem करिए। तो फ्रेंड आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड अगर इससे पहले आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक भी कर दें। तो फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पे गूगल पे जाना है, वहाँ पे सर्च करना है एस बी आई कार्ड। तो फ्रेंड जैसे ही आप S B I card search करेंगे कुछ ऐसा पेज शो होगा, तो आपको जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है S B I card dot com, इस पर क्लिक कर देना। तो फ्रेंड इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो एस बी आई कार्ड की जो ऑफिशियल साइट है वो ओपन हो जाएगी। तो फ्रेंड यहाँ पे राइट अपर कॉर्नर पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे एक ऑप्शन शो कर रहा है लॉगिन का, आपको इस पर क्लिक कर देना। तो फ्रेंड इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आ जाएगा जिससे आप लॉगिन कर सकते हैं। तो फर्स्ट ऑप्शन में मोबाइल नंबर, सेकंड में यूजर आईडी, थर्ड पे कार्ड डिटेल। तो मैं मोबाइल नंबर से लॉगिन कर रहा हूँ। फ्रेंड मोबाइल से लॉगिन करने के लिए आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर कर देना और जो सेकेंड ऑप्शन है कार्ड पिन, आपको क्रेडिट कार्ड का पिन एंटर करके प्रोसेड कर देना। तो फ्रेंड जैसे ही हम प्रोसेड करेंगे तो रजिस्टर्ड नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो आपको यहाँ पे फिल कर लेना है। तो फ्रेंड जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने ओटीपी भी इंटर कर दिया। इसके बाद आपको लॉगिन पे क्लिक कर देना। तो फ्रेंड जैसे ही हम लॉगिन पे क्लिक करेंगे एस बी आई कार्ड के जो ऑफिशियल वेबसाइट से आपको एक्सेस मिल जाएगा। यहाँ पे आपके कार्ड की सारी डिटेल्स ओपन हो जाएगी। तो फ्रेंड यहाँ पे एक और ऑप्शन आप देख सकते हैं कि लेफ्ट अपर कॉर्नर पे डैशबोर्ड का ऑप्शन शो कर रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक और ऑप्शन शो कर रहा है रिवार्ड्स। रिवार्ड पे आपको क्लिक कर देना। रिवार्ड पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने तीन ऑप्शन शो करेगा, reward summary, reward redeem rewards, redeem history. तो आपको फर्स्ट वाले ऑप्शन पे पहले क्लिक करना। तो फ्रेंड हम जैसे ही फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके जो भी रिवार्ड्स पॉइंट होंगे वो यहाँ पे शो कर जाएंगे। तो प्रेजेंट टाइम में मेरा बाईस सौ चौंसठ रिवार्ड पॉइंट है। मीन मैं इसको ईजिली redeem कर सकता हूँ। तो फ्रेंड redeem करने की भी एक क्राइटेरिया होती है, आपके कम से कम दो हज़ार रिवार्ड पॉइंट होने चाहिए तभी आप इसको redeem कर पाएंगे। तो फ्रेंड हम redeem करने का प्रोसेस देख लेते हैं। तो रिवार्ड पे क्लिक कर देंगे। तो redeem रिवार्ड पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ ऑप्शन आपके सामने ओपन हो जाएंगे। बट फ्रेंड यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रिवार्ड्स पॉइंट थोड़ा सा ज़्यादा चाहिए होता है। तो इसमें एक और ऑप्शन है, यहाँ पे पॉइंट्स वाइज आप इसको फिल्टर कर सकते हैं कि आपके क्राइटेरिया क्या है और आप कितने पॉइंट्स को redeem करना चाहते हैं। तो हम पॉइंट पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पे पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो मेरे मेरे पास प्रेजेंट टाइम में दो हज़ार के आसपास रिवार्ड पॉइंट है। आप उसी बेस पे जितना रिवार्ड पॉइंट है आप वो सेलेक्ट कर ले। तो मैं जीरो से दो हज़ार पे सेलेक्ट कर देता हूँ। तो फ्रेंड इस पे सेलेक्ट करने के बाद आपको फिर सिटी सेलेक्ट करना। सिटी में आपको जो आपकी जो भी सिटी है वो आप यहाँ से स्क्रॉल करके नीचे जाके सेलेक्ट कर ले। तो फ्रेंड मैं हल्का सा स्क्रॉल करके जाता हूँ, देखता हूँ यहाँ पे बेसिकली मेरा ऑप्शन तो नहीं आ रहा, बट मैं कोई नहीं एक कोई दूसरा ऑप्शन ही फील कर लेता हूँ। तो यहाँ पे आगरा सेलेक्ट करने के बाद इसके बाद आपको क्राइटेरिया सेलेक्ट करनी है, मीन आप किस टाइप का रिवार्ड चाहते हो। तो फ्रेंड मैं इसमें कैश तो पॉसिबल होता नहीं ई वाउचर चाहता हूँ तो ई वाउचर पे क्लिक कर दूंगा। ई वाउचर पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसे ऑप्शंस ओपन हो जाएंगे। तो फ्रेंड हम हल्का सा स्क्रॉल करके जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्लियर टिप का ई वाउचर है, मीन 2000 पे आपको ये पाँच सौ रुपये का ई वाउचर मिल जाएगा। फिर तथा हल्का सा नीचे स्क्रॉल करके जाएंगे तो अमेजोन पे ई गिफ्ट कार्ड का पाँच सौ रुपये का वाउचर मिल रहा है, तो मैं इसको इसी बेस पे redeem करूँगा क्योंकि यही मेरे ज़्यादा यूज में आ सकता है। तो रिडीम नाउ पे क्लिक कर दूंगा। तो फ्रेंड रिडीम नाउ पे जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे सारी डिटेल जो है वो ओपन हो जाएगी। अब हल्का सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो आपको इसके बाद क्या करना है, एड टू कार्ड में इसको एंटर कर देना। तो फ्रेंड एड टू कार्ड में हम जैसे ही क्लिक करेंगे ये एड टू कार्ड में ओके हो जाएगा। अब फ्रेंड जो लेफ्ट साइड में रिवार्ड कैटेगरी के साइड में शो कर रहा है माई शॉपिंग कार्ड, इस पर आपको क्लिक कर देना। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो हल्का सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो रिवार्ड का मीन एक वाउचर जाएगा जो कि कोड टाइप का होता है, वो आप किस पे चाहते हैं। तो मैं मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दोनों पे चाहता हूँ, तो इस पे दोनों पे क्लिक करके प्लेस ऑर्डर पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही मैं redeem पे प्रोसेस पे ओके करूंगा तो कुछ ऐसा ऑप्शन शो कर जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट वाले ऑप्शन पे शो कर रहा है e voucher will be send to the registered mobile number within five calendar day. तो फ्रेंड यहाँ पे क्लियरली लिखा हुआ है कि पाँच कैलेंडर डे के अंदर, मीन बेसिकली इतना टाइम तो नहीं लगता, इससे कम ही टाइम में ये रिवार्ड पॉइंट का वाउचर आपके ईमेल आईडी व मोबाइल नंबर दोनों पे आ जाएगा। तो फ्रेंड जैसे ही मेरे मोबाइल नंबर पे वाउचर आ जाएगा, मैं उसको फिर कैसे यूज़ करना है उस पर भी एक वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। I hope कि ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। ओके फ्रेंड, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much for watching this video.